नमस्कार, Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
आज हम बात करने वाले हैं हैलोऐल्केन एवं हैलोऐरीन में प्रश्नोत्तरी सीरीज के ऊपर, जिसमें हमारे पास ए सीरीज के ऊपर हमने पहले से ही चर्चा की हुई है। ए जो हमारी क्वेश्चन आंसर सीरीज थी उसके ऊपर हमने कौन-कौन से क्वेश्चन के ऊपर चर्चा की थी, ये सब हमने उसमें डिस्कस किया हुआ है। आप जाकर उस वीडियो को देखें। और बी सीरीज को आज हम डिस्कस करने वाले हैं। यहाँ पर इस बी सीरीज के अंदर आज हम बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस को यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं कि किस प्रकार से हमारे पेपर में क्वेश्चन पूछे जाते हैं और किस प्रकार से आपको उनके आंसर देने हैं। बहुत छोटे क्वेश्चन होते हैं और बहुत अच्छा आंसर भी उनका रहता है, लेकिन हम कुछ कंफ्यूजन की वजह से या हम देखते हैं कि क्वेश्चन तो बहुत डिफिकल्ट पूछा गया है, उसको पढ़ ही नहीं पाते ढंग से। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, जब भी आंसर लिखने की कोशिश करें तो उससे पहले उस क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ लें कि किस प्रकार से वो क्वेश्चन दिया गया है और वो पूछना क्या चाह रहा है। आपको वो मेन पॉइंट जहां पर जो पूछा जा रहा है उसको अंडरलाइन कर देना है कि ये पूछा जाएगा, तब जाके आपको वो डिटेल में समझ में आ पाएगा कि आपको किस तरह से उस क्वेश्चन का आंसर देना है। तो चलिए हम सीधे बात करते हैं यहाँ पर क्वेश्चन आंसर सीरीज के ऊपर, जिसमें हम देखेंगे पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन हमारे पास आएगा कुछ इस प्रकार से। यहाँ पर दिया गया है क्लोरोबेंजीन का द्विध्रुव आघूर्ण, जो मैंने आपको बता रखा है, डाइपोल मोमेंट मैंने आपको ढंग से बता रखा है कि डाइपोल मोमेंट होता क्या है। यहाँ पर यही पूछा गया है, डाइपोल मोमेंट को हम अंडरलाइन कर देंगे। तो यहाँ पर क्वेश्चन पढ़ेंगे, क्लोरोबेंजीन का द्विध्रुव आघूर्ण साइक्लोहेक्सिल क्लोराइड की तुलना में कम होता है। तो यहाँ पर सीधा सीधा पहले तो इसने ये बता रखा है कि क्लोरोबेंजीन का द्विध्रुव आघूर्ण साइक्लोहेक्सिल क्लोराइड से कम होता है। अब कम क्यों होता है, यहाँ पर ये बताना है। इसी की वजह से यहाँ पर एक क्वेश्चन मार्क लगा हुआ है। आपको यही बताना है कि कम क्यों होता है। तो चलिए समझते हैं। सबसे पहले हम लेंगे यहाँ पर क्लोरोबेंजीन का स्ट्रक्चर। ये कुछ इस प्रकार से यहाँ पर क्लोरोबेंजीन का स्ट्रक्चर लिया गया है। दूसरा हमने यहाँ पर बात कर रखी है साइक्लोहेक्सिल क्लोराइड की। तो चलिए इसका स्ट्रक्चर भी यहाँ पर देखते हैं। ये है साइक्लोहेक्सिल क्लोराइड। अब ये पूछ रहा है क्लोरोबेंजीन का द्विध्रुव आघूर्ण साइक्लोहेक्सिल क्लोराइड की तुलना में कम होता है। तो द्विध्रुव आघूर्ण कैसे देखेंगे? आप लोगों को पता है द्विध्रुव आघूर्ण का सूत्र क्या होता है, mu equal to Q into D. Q क्या होता है यहाँ पर? चार्ज जो हमारा किसी स्पीसीज के ऊपर लगा रहता है, और डी क्या है? Distance between charge to charge, यानी कि जो चार्ज होंगे उनके बीच का जो डिस्टेंस होगा उसको हम यहाँ पर डी से प्रदर्शित करते हैं। तो चलिए देखते हैं यहाँ पर ये जो हमारे पास क्लोरोबेंजीन है इसमें कितने लोन पेयर होते हैं क्लोरीन के? तीन लोन पेयर होते हैं। तीन लोन पेयर में यहाँ पर ये क्या करेगा, इन इलेक्ट्रॉन को यहाँ शिफ्ट कर देगा लोन पेयर होने की वजह से, और जैसे यहाँ शिफ्ट होगा तो ये जो यहाँ पर कार्बन लगा हुआ है, ये वाला कार्बन, इस कार्बन के पास हो जाएंगे पांच इलेक्ट्रॉन, यानी कि पांच संयोजकता हो जाएगी उसकी। उसको पांच तो चाहिए नहीं क्योंकि पांच तो हो ही नहीं सकती है, उसकी तो चार होगी कार्बन की। तो यहाँ से ये डबल बॉन्ड इस कार्बन के ऊपर शिफ्ट हो जाएगा। जैसे ही शिफ्ट होगा तो कुछ इस प्रकार से रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बना देगा। यहाँ पर हम रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर कुछ इस प्रकार से देखेंगे। यहाँ पर बेंजीन ये हो जाएगा, बेंजीन यहाँ पर बन गया। जैसे ही यहाँ पर बनेगा तो ये डबल बॉन्ड यहाँ पर आ जाएगा और यहाँ पर हो जाएगा Cl। इस Cl के पास यहाँ पर आ जाएगा पॉजिटिव चार्ज क्योंकि इसने इलेक्ट्रॉन दिए हैं, और जहां पर ये बॉन्ड शिफ्ट होगा यहाँ पर आ जाएगा नेगेटिव चार्ज क्योंकि वहां पर इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी बढ़ जाएगी। तो यहाँ पर कुछ इस प्रकार से होगा और इसका रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर इस तरह से बन जाएगा। अब ये शिफ्ट होगा अगेन यहाँ पे और यहाँ पर डबल बॉन्ड कहाँ शिफ्ट हो जाएगा, इस वाले कार्बन पे। तो इस तरह से रेजोनेटिंग चलती रहती है क्लोरोबेंजीन के अंदर, हमने पहले भी देखा हुआ है। तो यहाँ पर हमने देखना क्या है, जो ये कार्बन है और ये यहाँ पर क्लोरीन है, इनके बीच में क्या हो रहा है, डबल बॉन्ड आ जा रहा है, इस प्रकार से होगा। अब आपको सबको पता है पहले से कि डबल बॉन्ड की लेंथ क्या होती है, छोटी होती है। तो यहाँ पर छोटी डबल बॉन्ड लेंथ होने की वजह से डिस्टेंस तो हो गई कम, यानी कि डी हो गया यहाँ पर कम। अब यहाँ पर चार्ज ले रखा है, चार्ज जो यहाँ पर क्लोरीन के ऊपर आना चाहिए था वो आना चाहिए था माइनस चार्ज, लेकिन उसको इलेक्ट्रॉन शिफ्टिंग की वजह से आता है पॉजिटिव चार्ज। तो यहाँ पर चार्ज भी क्या हो गया, कम हो गया, यानी कि क्यू भी क्या हो गया, कम। और कम किसकी वजह से हुआ, इस कार्बन की वजह से। यहाँ पर जब इसने इलेक्ट्रॉन शिफ्टिंग की तो कार्बन पे क्या आएगा, माइनस चार्ज आ गया और क्लोरीन पे पॉजिटिव चार्ज आ गया, यानी कि क्लोरीन का जो चार्ज है वो कम हो गया, क्यू कम हो गया, ठीक है। तो म्यू इक्वल टू जो म्यू की वैल्यू आएगी वो कम आएगी, ठीक है, कुछ ना कुछ आएगी लेकिन कम आएगी।
अब हम बात करते हैं यहाँ पर साइक्लोहेक्सिल क्लोराइड की। तो यहाँ पर कुछ इस तरह से दिया गया है, जो यहाँ पर कार्बन है और यहाँ पर क्लोरीन है, इन दोनों के मध्य क्या है, सिंगल बॉन्ड है। तो यहाँ पर प्योर सिंगल बॉन्ड होने की वजह से क्या है, इनकी बॉन्ड लेंथ क्या होगी, अधिक होगी। तो बॉन्ड लेंथ अधिक होगी तो यहाँ पर डिस्टेंस क्या होगी, डिस्टेंस भी अधिक होगी। और यहाँ पर चार्ज तो आप देख ही रहे हैं, यहाँ पर जो इलेक्ट्रॉन पेयर है उसमें इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग तो होगी नहीं, ये कहीं पे भी शिफ्ट नहीं करेगा, तो इसके ऊपर है माइनस चार्ज, तो यहाँ पर क्यू भी क्या है, अधिक है। तो यहाँ पर आप कह सकते हैं कि म्यू इक्वल टू यहाँ पर कुछ ना कुछ अधिक होगा, ठीक है। अधिक किससे होगा, यहाँ पर इस म्यू से, ये जो यहाँ पर क्लोरोबेंजीन दे रखा है इससे अधिक होगा। क्यों होगा, क्योंकि यहाँ पर प्योर सिंगल बॉन्ड है। तो ये हो जाएगा यहाँ पर रीजन कि क्लोरोबेंजीन में रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर होने की वजह से कार्बन और क्लोरीन के मध्य जो बॉन्ड बन रहा है वो होता है छोटा, और छोटे बॉन्ड होने की वजह से वहां पर डिस्टेंस और जो यहाँ पर चार्ज है वो भी क्या होता है, कम होता है, जिसकी वजह से वो वहां पर द्विध्रुव आघूर्ण साइक्लोहेक्सिल क्लोराइड से कम दे पाता है, ठीक है। अब जैसे ही क्वेश्चन, मैं एक और चीज बता दूं यहाँ पर कि जब भी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर और यहाँ पर सिंपल स्ट्रक्चर के बीच डाइपोल मोमेंट पूछा जाता है तो डाइपोल मोमेंट हमेशा उसका ज्यादा होगा जिसके ऊपर कार्बन और अन्य जिसका पूछा जाएगा डाइपोल मोमेंट यानी कि हैलाइड, तो उसका हमेशा ज्यादा होगा, यानी कि सिंगल बॉन्ड का ज्यादा होगा, फिर होगा डबल बॉन्ड का, और अंत में क्या इसका होगा, ट्रिपल बॉन्ड का। तो इस प्रकार से ये सीरीज चलती रहेगी। आप डायरेक्ट भी इसका आंसर लिख सकते थे, अगर ऑप्शनल आता है तो आप डायरेक्ट इसका आंसर कर सकते हैं कि यहाँ पर सिंगल बॉन्ड होगा उसका डाइपोल मोमेंट अधिक होगा और जहां पर डबल होगा उसका कम होगा। अब चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। यहाँ पर अगला क्वेश्चन दिया गया है एल्किल हैलाइड यानी कि आर एक्स एल्किल हैलाइड ध्रुवीय होते हुए भी जल में अमिश्रित है या अमिश्रणीय होता है, इमिसिबल रहता है ना, मिक्स नहीं हो पाता है। ये हमने जब हम लेक्चर पढ़ रहे थे हमने उन वीडियो में पहले भी डिस्कस कर चुके हैं कि एल्किल हैलाइड ध्रुवीय होते हुए भी जल में अमिश्रित क्यों होता है। तो चलिए इसको समझते हैं। यहाँ पर सबसे पहले आपके पास एल्किल हैलाइड है आर एक्स। आपको पता है कि इन दोनों के ऊपर क्या होता है, एक के ऊपर होता है पार्शियल नेगेटिव चार्ज और एक के ऊपर होता है पार्शियल पॉजिटिव चार्ज। ये भी आपको पता है ये कि ध्रुवीय होते हैं, ठीक है। ध्रुवीय होने की वजह से यहाँ पर जो इंटरेक्शन देखेंगे हम कुछ इस प्रकार से देखेंगे, आर एक्स यहाँ पर भी ले लेता हूं मैं आर एक्स, यहाँ पर ले लूंगा एक्स, यहाँ पर ले लूंगा आर, यहाँ पर आ जाएगा आर और यहाँ पर आ जाएगा एक्स, कुछ इस प्रकार से चलेगा। ठीक, यहाँ पे भी इसी प्रकार से देखेंगे आर, यहाँ पर एक्स और यहाँ पर आर।
अब देखिए, हमें पता है कि पॉजिटिव हमेशा नेगेटिव को अटैक करता है, तो यहाँ पर x के पास है नेगेटिव चार्ज और इसके पास है पॉजिटिव, इसके पास है पॉजिटिव, इसके पास नेगेटिव। इस अब देखेंगे कि नेगेटिव और पॉजिटिव के बीच में इंटरेक्शन हो रहा है, यहाँ पर भी इंटरेक्शन हो रहा है, यहाँ पर भी इंटरेक्शन हो रहा है, यहाँ पर भी इंटरेक्शन, ये भी सारी जगह पर आर और एक्स के मध्य इंटरेक्शन हो रहा है, यहाँ पर भी होगा। इसी तरह से ये वाला किसी दूसरे आर से जुड़ा होगा। तो यहाँ पर देखेंगे कि जब डाइपोल डाइपोल है तो ध्रुवीय है ये दोनों, तो ध्रुवीय ध्रुवीय के बीच ध्रुवीय ध्रुवीय इंटरेक्शन होगा, ठीक है। तो यहाँ पर ध्रुवीय ध्रुवीय इंटरेक्शन या आकर्षण आप कह सकते हैं। और जहाँ पर ध्रुवीय ध्रुवीय आकर्षण होता है, यानी कि माइनस और प्लस मिलते हैं, वहाँ पर हमेशा जो बॉन्ड बनता है वो बहुत स्ट्रांग होता है। तो आप कह सकते हैं यहाँ पर जो बॉन्ड बनेगा वो बहुत ही स्ट्रांग बनेगा। इसी ध्रुवीय ध्रुवीय इंटरेक्शन को हम कहते हैं डाइपोल डाइपोल इंटरेक्शन, ठीक है, जो कि बहुत स्ट्रांग होता है। जब भी माइनस और पॉजिटिव की बात आती है तो वहां पर इंटरेक्शन हमेशा बहुत स्ट्रांग होता है। तो चलिए अब बात करेंगे हम सीधे जल की। जल में भी हम यही करेंगे कि जल के मॉलिक्यूल ले लेंगे, यहाँ पर H आ जाएगा, यहाँ पर O, यहाँ पर H, फिर यहाँ पर H आ जाएगा, दूसरा हम यहाँ पर ले लेंगे H, फिर O और फिर H। नीचे भी मैं वाटर के मॉलिक्यूल ले लूंगा तो यहाँ पर आ जाएगा H और यहाँ पर O, यहाँ पर H। ठीक इसी प्रकार से हम नीचे नीचे करते जाएंगे। अब देखेंगे आप यहाँ पर होता है नेगेटिव, यहाँ पर होता है पॉजिटिव, यहाँ पर पॉजिटिव, यहाँ पर भी पॉजिटिव, यहाँ पर नेगेटिव। अब यहाँ पर भी इंटरेक्शन आप देखेंगे अगर, तो यहाँ पर पॉजिटिव और नेगेटिव के बीच में इंटरेक्शन हो रहा है। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर भी यही हो रहा है। ये भी किसी दूसरे O के साथ जुड़ेगा, ये भी O के साथ जुड़ेगा, ये H के साथ जुड़ेगा, इसी प्रकार से चलता रहेगा। अब यहाँ पर हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के मध्य बन जाएगा हाइड्रोजन बॉन्ड, तो यहाँ पर हो जाएगा हाइड्रोजन बॉन्डिंग या हाइड्रोजन आबंधन हो जाएगा। यहाँ पर जो हमारे पास ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के बीच में जो आबंध बन रहा है, जो इंटरेक्शन हो रहा है, तो ये भी यहाँ पर माइनस और यहाँ पर पॉजिटिव का इंटरेक्शन हो रहा है और बन रहा है हाइड्रोजन बॉन्ड। अब जब यहाँ पर हाइड्रोजन बॉन्ड बन रहा है और पॉजिटिव नेगेटिव का इंटरेक्शन हो रहा है, ये भी हमारा बहुत जटिल होगा क्योंकि वहां पर प्लस और माइनस का इंटरेक्शन हो रहा है। ठीक यहाँ पर, यहाँ पर हुआ था डाइपोल डाइपोल इंटरेक्शन में, और ये भी हो रहा है स्ट्रॉन्ग। अब देखिए जब हम इनको जल में मिलाएंगे, यहाँ पर कर लेते हैं इसको, यहाँ पर देखिए जब हम एल्किल हैलाइड को यानी कि आर एक्स को जल में घोलते हैं, यहाँ पर ले लूंगा मैं वाटर, ठीक है, वाटर ले लिया। अब इनको जल में घोलेंगे तो ये जो जटिलता है इन दोनों के बीच में, इन दोनों के मध्य जो बॉन्ड है ये बहुत जटिल है दोनों के मध्य, तो वो जब एक दूसरे के बॉन्ड को तोड़ नहीं पाएंगे तो एक दूसरे के साथ घुल भी नहीं पाएंगे, जिसकी वजह से वाटर में जब एल्किल हैलाइड घोला जाता है तो एल्किल हैलाइड एक जगह पे ही जमा रहता है और वाटर अपनी जगह पे रहता है। ठीक है, तो ये कह सकते हैं यहाँ पर कि स्ट्रॉन्ग या फिर जटिल ध्रुवीय ध्रुवीय आकर्षण होने की वजह से एल्किल हैलाइड वाटर में मिश्रित नहीं हो पाता है। ठीक इसी प्रकार से जैसे कि यहाँ पर हमने ले लिया रेत और रेत को मिलाते हैं हम वाटर के साथ, तो आपने देखा होगा रेत के कण हमेशा एक जगह पे साइड में रह जाते हैं या नीचे ही बैठ जाते हैं। ठीक इसी प्रकार से यहाँ पर भी दिखाई देता है कि जब हम एल्किल हैलाइड वाटर के साथ घोलते हैं तो वाटर अलग दिखाई देता है और एल्किल हैलाइड अलग दिखाई देता है, क्योंकि उन दोनों में जो आबंध है वो जटिल आबंध होता है। तो यहाँ पर इस तरह से आप आंसर कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं अगले क्वेश्चन के ऊपर। अगला क्वेश्चन हमारे पास कुछ इस प्रकार से है। यहाँ पर दे रखा है ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक का विरेचन निर्जलीय अवस्थाओं में करना चाहिए। ऐसा क्यों कहा है इसने, तो यहाँ पर देखते हैं कुछ इस प्रकार से देखेंगे। हम सबसे पहले क्या ले लेंगे, ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक ले लेंगे। ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक क्या होता है, आर एम जी एक्स, यही ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक है, जिसमें हमारे पास आर के पास होता है नेगेटिव चार्ज और जो एम जी है उसके पास होता है पॉजिटिव चार्ज। आपको पता भी है कि जो मेटल होते हैं वो हमेशा इलेक्ट्रॉन देने की प्रवृत्ति रखते हैं, तो यहाँ पर जो देता है उसके पास हमेशा पॉजिटिव चार्ज आता है। अब अगर इसको वाटर के साथ डिसॉल्व किया जाए, यानी कि अगर मैं यहाँ पर वाटर मॉलिक्यूल ले लूँ, तब कुछ इस प्रकार से हमें यहाँ पर दिखाई देगा कि जो आर है वो बन जाएगा सीधे यहाँ से इस H plus को अटैक करके, यानी कि H plus ले लेकर यहाँ से ये नेगेटिव आर जो यहाँ पर है तो यहाँ पर बन जाएगा H, यहाँ पर बन गया सीधे हाइड्रोकार्बन, या आप कह सकते हैं एल्केन यहाँ पर बन गया है आर एच, प्लस यहाँ पर बन जाएगा एम जी और ये हो जाएगा ओ एच और एक्स, ये निकल जाएगा बाहर। ठीक है, ये हो गया कंपाउंड जो हमारा बाहर निकल जाता है। अब यहाँ पर जो बना है मेजर कंपाउंड वो है यहाँ पर एल्केन। अब देखिए जब ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक वाटर के साथ रिएक्शन कर रहा है तो वो बना रहा है एल्केन, और हमने जब ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक की रिएक्शन करवाई थी पिछले लेक्चर में तो हमने कहा था कि जो ग्रिग्नार्ड हमें बनाना होता है ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक, तो वहां पे हमें बिल्कुल नमी नहीं चाहिए, यानी कि वाटर की उपस्थिति वहां पर होनी ही नहीं चाहिए। अगर वाटर प्रेजेंट होगा तो वो क्या कर देगा, H प्लस आयन को अटैक करके वो क्या बना देगा, एल्केन बना देगा। ठीक है, या यहाँ पर कुछ इस प्रकार से भी होता है कि एन ए ओ एच होता, या फिर यहाँ पर कुछ ऐसे मॉलिक्यूल होते जो पोलर प्रोटिक सॉल्वेंट होते हैं, यानी कि जो H प्लस देने की प्रवृत्ति रखते हैं। इस प्रकार के मॉलिक्यूल जो भी होंगे उसके साथ हमेशा ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक नहीं बनाया जा सकता है, क्योंकि वो क्या कर देगा, H प्लस को अटैक करके वहां पर बना देगा एल्केन। तो आप कह सकते हैं कि यहाँ पर आर एम जी एक्स बनाते हुए हमेशा हमें ये सावधानी बरतनी है कि वहां पर नमी प्रेजेंट नहीं होनी चाहिए। नमी का मतलब आप समझ रहे हैं कि वहां पर वाटर मॉलिक्यूल प्रेजेंट नहीं होने चाहिए। अगर वाटर मॉलिक्यूल प्रेजेंट होगा तो H प्लस आयन को लेकर वहां पर बना देगा एल्केन। तो आप इसका आंसर कुछ इस प्रकार से लिख सकते हैं। अगला क्वेश्चन हम डिस्कस करते हैं यहाँ पर। ये अगला क्वेश्चन दिया गया है, निम्नलिखित में A B C D E R तथा आर डैश को पहचानिए। ये हमारे पास कुछ रिएक्शंस दी होंगी जहां पर हमारे पास ए बी दिया होगा, यहाँ पर ए दे रखा है और ए को आपको पहचानना है कि ए की जगह पर क्या आएगा। जब हम ए पहचान लेंगे तो ए की रिएक्शन एच टू ओ के साथ करवाएंगे, फिर जो बी कंपाउंड मिलेगा वो आपको बताना है कि कौन सा होगा। तो चलिए सबसे पहले हम यहीं से शुरू करते हैं। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे ये क्या है, साइक्लोहेक्सिल ब्रोमाइड है। अब इसकी रिएक्शन हम करवा रहे हैं किसी मेटालिक मैग्नीशियम के साथ, यहाँ पर Mg दे रखा है। इसकी रिएक्शन हम करा रहे हैं ड्राई ईथर की प्रेजेंस में, और आपने देखा जब भी ड्राई ईथर की प्रेजेंस में रिएक्शन होती है और मेटल होता है यानी कि Mg जब होता है तो तब हमें प्राप्त होता है ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक। तो आप कह सकते हैं यहाँ पर क्या बन जाएगा, यहाँ पर बन जाएगा कुछ इस प्रकार का कंपाउंड। ये हमारा साइक्लोहेक्सेन बन जाएगा, इस प्रकार से ही बना रखा है यहाँ पर साइक्लोहेक्सेन। और ये साइक्लोहेक्सेन क्या करेगा, ये जो Mg है ये जुड़ जाएगा यहाँ पर, तो यहाँ पर कुछ इस प्रकार से कंपाउंड आ जाएगा, ये Mg यहाँ पर जुड़ जाएगा Mg, और ये Br भी इसी के साथ यहाँ पर अटैच हो जाएगा। ये बन गया हमारा ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक जो हमारा ए कंपाउंड है। अगर इसको, इससे पहले हमने देखा H2O के साथ रिएक्शन करवाई, यानी कि ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक के साथ जब H2O मिला दिया जाता है तब हमारे पास कौन सा कंपाउंड बनता है, तो आपने देखा वहां पर हमारे पास क्या बन गया था, हाइड्रोकार्बन बन गया था, यानी कि एल्केन बन गया था। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, ये Mg और Br यहाँ से निकल के OH के साथ ऐड हो जाएंगे, तो यहाँ पर कुछ इस प्रकार से बनेगा Mg और ये हो जाएगा OH और यहाँ से बन जाएगा यहाँ पर Br, जिसको हमने कुछ इस प्रकार से भी लिखा था कि Mg OH और इसको यहाँ पर Br लिख लिया था हमने। ये और ये सेम ही है, तो आप ऐसा भी लिख सकते हैं, ऐसा भी लिख सकते हैं। और प्लस यहाँ पर क्या निकल जाएगा, हाइड्रोकार्बन। हाइड्रोकार्बन यहाँ पर सिर्फ क्या है, ये जो हमारी साइक्लोहेक्सेन है, यही हमारा क्या हो जाएगा, हाइड्रोकार्बन हो जाएगा। तो आपने देखा जब इसको वाटर के साथ घोला तो इसने क्या दिया, एल्केन दिया। एल्केन में क्या है यहाँ पर, हाइड्रोकार्बन है। हाइड्रोकार्बन में कौन है, यहाँ पर साइक्लोहेक्सेन है। तो आप कह सकते हैं कि इस प्रकार से बी कंपाउंड हमारे पास ये प्राप्त होता है। अब आगे देखते हैं इस अभिक्रिया में यहाँ पर कुछ इस प्रकार से अभिक्रिया दी गई है, R B R plus M G, ये तो आपको पता है जब भी एल्काइल ब्रोमाइड या एल्काइल हैलाइड रिएक्शन करता है एम जी के साथ शुष्क ईथर की प्रेजेंस में, तो वहां पर हमारे पास प्राप्त होता है ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक, जिसको हम लिखते हैं आर एम जी और यहाँ पर आ जाएगा एक्स। ये तो हो गया सी वाला उत्पाद। और सी की रिएक्शन हम जब कराते हैं डी टू ओ के साथ, यहाँ पर दे रखा है डी टू ओ, तब हमारे पास क्या प्राप्त होता है, चलिए इसको यहाँ पर समझते हैं। डी यहाँ पर जुड़ा हुआ है, हमने देखा जब इसकी हमने एच टू ओ के साथ रिएक्शन करवाई थी तो हमारे पास किस प्रकार के उत्पाद मिले थे, तो हमारे पास वहां पर मिला था हाइड्रोकार्बन, यानी कि आर एच कह सकते हैं आप, आर एच इसको लिख सकते हैं, इस प्रकार का ही मिला था। यहाँ पर भी कुछ इसी प्रकार का यौगिक मिल रहा है, ठीक है। तो आप आर इसको मान लीजिए, ये वाला हो गया आपका आर, ये आर है, ठीक है, इसको मान लेंगे यहाँ पर आर, और इसके साथ जो डी जुड़ा हुआ है वो क्या है यहाँ पर, वो है एच। जब हमने एच टू ओ के साथ कराई थी तो यहाँ पर आर एच, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, डी जुड़ जाएगा यहाँ पर इसकी जगह पे जो पहले एच की जगह पे जुड़ रहा था। तो यहाँ पर हमने डी टू ओ की रिएक्शन करवा रखी है, तो यहाँ पर जो जुड़ा वो कंपाउंड हो जाएगा डी, ये वाला। दूसरी चीज मैं ये बता दूं आपको, यहाँ पर जो डी टू ओ है इसको हम कहते हैं भारी जल या हैवी वाटर का अगर फॉर्मूला आपके पास आता है कभी पूछने के लिए तो वो होता है डी टू ओ। अब चलिए आगे देखते हैं इसी अभिक्रिया में, यहाँ पर आगे इस प्रकार से अभिक्रिया दी गई है। आपने देखा जब हमने एल्किल हैलाइड की रिएक्शन सोडियम के साथ करवाई थी शुष्क ईथर की प्रेजेंस में, तो हमारे पास सममित हाइड्रोकार्बन प्रेजेंट होता है, यहाँ पर यही बना हुआ है। इसी अभिक्रिया को हमने कहा था वुर्ज अभिक्रिया। एल्किल हैलाइड है, आर डैश का मतलब है यहाँ पर जो हाइड्रोकार्बन की श्रृंखला है वो कुछ इस प्रकार से होगी, C H three C H two इस प्रकार से ले रखा है, ठीक यहाँ पर भी यही हो रखा है। अगर मैं यहाँ पर इसको बीच से डिवाइड कर दूं, यही तो हो रहा था ना उसमें, तो हमने क्या लिया था आर और यहाँ पर लिया था एक्स, यही ले रखा है। फिर हमने सोडियम के साथ अभिक्रिया करवाई थी, सोडियम करवाई थी, और यहाँ पर ले दिया था हमने दो मोल आर एक्स के, यानी कि एल्किल हैलाइड के हमने दो मोल लिए थे। इन दो मोलों में क्या हुआ था कि जो सोडियम है और यहाँ से जो इसका एक्स है, अगर मैं इस एक्स को यहाँ से लिख लूँ कुछ इस तरह से, तो यहाँ पर क्या होगा, ये सोडियम और ये एक्स क्या हो जाएंगे, निकल जाएंगे बाहर, साथ में ये वाला एक्स भी निकल जाएगा। तो जब यहाँ पर दो मोल एक्स के हैं तो यहाँ पर जो सोडियम है उसके भी कितने होने चाहिए, दो मोल होने चाहिए, तभी तो बराबर से दोनों को एक साथ अपने साथ लेके जाएगा। तो यहाँ पर जो यौगिक बनेगा वो कुछ इस प्रकार से बनता, आर आर प्लस यहाँ पर बन जाएगा टू एन ए एक्स, यही बनना था। इसी को हमने वुर्ज रिएक्शन कहा था। इसमें क्या होता है, सममित हाइड्रोकार्बन का निर्माण होता है। और यहाँ पर भी वही हो रहा है कि जो हमारे ये कार्बन है, यानी कि ये कार्बन और ये वाला कार्बन, और ये आपस में क्या कर रहे हैं, बॉन्ड बना के इस वाले कार्बन के साथ जुड़ जा रहे हैं। जैसे यहाँ पर आर और आर आपस में जुड़ गए, ठीक इसी प्रकार से यहाँ पर रिएक्शन हो रखी है।
जब हमने इसकी रिएक्शन यानी कि जो यहाँ पर एल्किल हैलाइड है Mg के साथ करवाई, तब हमारे पास क्या प्राप्त होता है? तब हमारे पास यहाँ पर प्राप्त होता है ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक। ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक कुछ इस तरह से ही बनेगा, आर डैश करके हो जाएगा, यहाँ पर डैश और यहाँ पर जुड़ जाएगा Mg जो यहाँ पर दे रखा है, और प्लस क्या जुड़ जाएगा एक्स। तो ये बन गया ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक, जिसको हम इस अभिक्रिया में पिछले कुछ अभिक्रिया से चर्चा करते आ रहे हैं कि जब भी Mg के साथ रिएक्शन होगी एल्किल हैलाइड की तो वहां पर ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक बन जाएगा। तो चलिए आगे देखते हैं इसी अभिक्रिया को। इस डी की रिएक्शन यानी कि जो हमारे पास ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक यहाँ पर आया था आर डैश और जो यहाँ पर Mg है और X, ये हो गया ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक। इसकी रिएक्शन जब हमने H2O के साथ कराई, अगर ये नमी के साथ उपस्थित होता है तो यहाँ पर क्या हमें मिल जाता है, यहाँ पर हमें मिल जाएगा एल्केन, यानी कि आर डैश, ठीक है। आर डैश में हमारे पास क्या है, आर डैश में हमारे पास है C S three C H, ये यहाँ पर जो दे रखा है इधर यहाँ तक का, ठीक है। तो यहाँ तक का आप ले लेंगे क्योंकि यहाँ पर आर डैश भी पूछा गया कि आर डैश क्या है, तो आर डैश हमारे पास है सी एच थ्री सी और यहाँ पर सी एच थ्री और यहाँ पर भी हो जाएगा सी एच थ्री और यहाँ पर एच टू ओ का एक एच प्लस जुड़ जाएगा जो कि एम जी एक्स को यहाँ से रिप्लेस कर देगा। ये बन जाएगा हमारा एल्केन, ठीक है। प्लस हमारे पास यहाँ पर निकल जाएगा एम जी ओ एच और ये हो जाएगा हमारे पास एक्स। ये यहाँ पर रिएक्शन कंप्लीट होती है। तो चलिए यहाँ पर हमने कुछ इस प्रकार से ये रिएक्शन करवाई थी। अब चलिए अगला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। अगला क्वेश्चन हमारे पास कुछ इस प्रकार से है, नीचे दी गई अभिक्रिया को पूर्ण कीजिए। कुछ इस प्रकार से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे ये हमारे पास क्या है, प्राइमरी एमीन है। और जब हमने एमीन की रिएक्शन सोडियम नाइट्रेट और HCl के साथ रूम टेम्परेचर पर कराया, या आप कह सकते हैं 273 से 278 केल्विन के टेम्परेचर पर हमने रिएक्शन करवाई, तो हमें प्राप्त होता है डाइएजोनियम सॉल्ट। अब आपको याद आएगा थोड़ा-थोड़ा कि डाइएजोनियम सॉल्ट की अगर बात आ रही है तो कहीं ना कहीं इसका कनेक्शन सैंडमायर रिएक्शन से है, क्योंकि हमने सैंडमायर अभिक्रिया में ही डाइएजोनियम सॉल्ट का निर्माण किया था। जब सैंडमायर अभिक्रिया में डाइएजोनियम सॉल्ट प्राप्त होता है, यहाँ पर आप लिख सकते हैं डाइएजोनियम सॉल्ट। जब इसकी रिएक्शन हमने क्यूप्रस क्लोराइड के साथ करवाई थी सी you C L two के साथ, तब हमें क्या प्राप्त हुआ था, याद करिए जरा। तो हमें सिंपल क्लोरोबेंजीन प्राप्त हुआ था कि नहीं हुआ था, आप याद करिए। तो हमें वहां पर क्लोरोबेंजीन प्राप्त होता है। तो यहाँ पर जो रिएक्शन आएगी तो यहाँ पर क्या आएगा, क्वेश्चन मार्क की जगह आपका ये हट जाएगा, यहाँ से क्लोरोबेंजीन आ जाएगा। यहाँ पर, यहाँ पर मैं इस क्वेश्चन मार्क को हटा के क्लोरोबेंजीन बना देते हैं। ये हो गया बेंजीन और यहाँ पर जुड़ जाएगा क्लोरीन, कुछ इस प्रकार से बनेगा। ये बन गया हमारा क्लोरोबेंजीन। ये इस अभिक्रिया का कंपाउंड यहाँ पर तैयार हो जाता है। जब भी डायएजोनियम सॉल्ट की क्यूप्रस क्लोराइड के साथ रिएक्शन आती है तो आप कह सकते हैं वहां पर एरिल हैलाइड ही प्राप्त होता है। इसी में अगर यहाँ पर जो यहाँ पर रिएक्टेंट लिए गए हैं इसकी जगह पर अगर यहाँ पर सी यू सी एन होता यानी क्यूप्रस साइनाइड होता तो तब आपके पास जो कंपाउंड बनता तो यहाँ पर बन जाता बेंजोनाइट्राइल, यानी कि सी एल की जगह कौन सा जुड़ जाता, यहाँ पर न्यूक्लियोफाइल जुड़ जाता सी एन। आपको याद ये रखना है कि जब भी डायजोनियम सॉल्ट की रिएक्शन आती है तो उसमें नाइट्रोजन गैस रिलीज हो जाती है। इसी अभिक्रिया को अगर हम आगे देखना चाहें तो कुछ इस प्रकार से दिखेगी। ठीक है, यहाँ पर सी एल जुड़ गया था। यहाँ पर ये क्वेश्चन आंसर सीरीज समाप्त होती है। मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।